नमस्कार दोस्तों, मैं Deepak Shukla आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A to Z banking information पर। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि लोकसभा चुनाव 2024 में एक पार्टी के द्वारा अपने घोषणा पत्र में किसान कर्जमाफी को जगह दी गई है, किसान कर्जमाफी को अपने घोषणा पत्र में शामिल किया गया है। उस पार्टी के द्वारा कहा गया है कि अगर हम 2024 का लोकसभा इलेक्शन जीतते हैं, अगर हम सत्ता में आते हैं 2024 में, तो हम देश में जो भी केसीसी धारक किसान हैं जिनके ऊपर Kcc Loan चल रहा है, हम उस Kcc Loan को माफ करेंगे। तो किसानों के लिए यहाँ पर अच्छी खबर है। दोस्तों, यहाँ पर हम आपको बताना चाहते हैं कि देश के किसानों की जो आर्थिक स्थिति है बहुत ज्यादा खराब है, किसी से छुपी हुई नहीं है। देश के किसानों की जो आर्थिक स्थिति है वो बद से बदतर है। ऐसे में किसानों को काफी लंबे समय से इंतजार था कि 2024 में जब लोकसभा के इलेक्शन होंगे तो वहां पर राजनीतिक पार्टियां किसानों की आर्थिक इस गंभीर आर्थिक स्थिति को ध्यान में रखते हुए किसानों का वोट लेने के लिए किसान कर्जमाफी को शामिल करेंगी, क्योंकि किसानों के ऊपर जो केसीसी का बोझ है, कर्ज का जो बोझ है, लगातार बढ़ता जा रहा है। ऐसा नहीं है कि किसान जब Kcc Loan लेता है तो वो देना नहीं चाहता है, उसकी जो सोच है वो गलत है, ऐसा नहीं है। किसान जब बैंक से Kcc Loan लेता है तो उस समय वो यही सोचता है कि हम इस पैसे को जल्द से जल्द ब्याज समेत पूरा वापस कर देंगे। लेकिन दोस्तों, आप सभी को पता है कि प्राकृतिक आपदा कभी आ जाती है, कभी आवारा जो जानवर है उनकी फसल भेंट चढ़ जाती है। तो इस तरह से किसान बहुत अधिक परेशान है, उसकी जो आर्थिक स्थिति है बहुत गंभीर हो चुकी है, बद से बदतर हो चुकी है। इसीलिए किसान यहाँ पर उम्मीद लगाए बैठा था कि 2024 में जब लोकसभा के चुनाव होंगे तो राजनीतिक पार्टियां अपने घोषणा पत्र जारी करेंगी और उस घोषणा पत्र में किसानों की इस गंभीर आर्थिक स्थिति को ध्यान में रखते हुए किसानों का वोट लेने के लिए जो राजनीतिक पार्टियां हैं वो अपने घोषणा पत्र में किसान कर्जमाफी को शामिल करेंगी, जिससे किसानों के ऊपर कर्ज का जो बोझ है कुछ कम हो सकेगा। अगर सरकार यहाँ पर कुछ मदद कर देंगी तो जो किसान आत्महत्या कर रहे हैं इस वजह से बहुत ज्यादा चिंतित रहते हैं, रात की नींदें हराम हो चुकी हैं, तो उन किसानों की इस गंभीर स्थिति में कुछ सहायता अवश्य हो जाएगी। लेकिन दोस्तों, हम आपको बताना चाहते हैं कि यहाँ पर कई राजनीतिक पार्टियों के घोषणा पत्र आ चुके हैं, चुनाव चरम पर है इस समय, लेकिन उन राजनीतिक पार्टियों के द्वारा अपने घोषणा पत्र में किसान कर्जमाफी को जगह नहीं दी गई है। तो ऐसे में किसान बहुत ज्यादा रुष्ट थे, बहुत ज्यादा नाराज थे, किसान बहुत अधिक गुस्से में थे कि मुझे जो उम्मीद थी, लंबे समय से हम लोग इंतजार कर रहे थे कि सरकार जब आएंगी तो किसान कर्जमाफी करेंगी, लेकिन ऐसा संभव नहीं हो सका है। पार्टियों ने अपने घोषणा पत्र में किसान कर्जमाफी के मुद्दों को शामिल नहीं किया है, अपने घोषणा पत्र में किसान कर्जमाफी को जगह नहीं दी है। तो दोस्तों, हम आपको बताना चाहते हैं कि किसान यहाँ पर बहुत ज्यादा नाराज थे, जिसके चलते एक पार्टी के द्वारा अब अपने जो घोषणा पत्र है उसमें किसान कर्जमाफी को जगह दे दी गई है। वो हम आपको वीडियो में आगे दिखाने वाले हैं और बताने वाले हैं कि किस पार्टी के द्वारा अपने घोषणा पत्र में जगह दी गई है, इससे किसानों का कितना कर्ज माफ हो सकेगा, कब माफ होगा, और पूरी प्रक्रिया हम आपको इस वीडियो में आगे बताने वाले हैं।
दोस्तों, हम आपको बताना चाहते हैं कि आप सभी को पता है कि किसान जब बैंक से Kcc Loan लेता है, बैंक जाता है, तो वो यही सोचता है कि हम जो एक लाख रुपया Kcc Loan से निकाल रहे हैं और जब वो फसल ले जाकर के बोता है तो वही सोचता है कि हम फसल में एक लाख रुपए लगा रहे हैं, जैसे ही हमारी फसल तैयार होगी हम इसका ब्याज समेत पूरा पैसा बैंक को वापस कर देंगे और जो पैसा बचेगा उससे हमारे परिवार का भरण पोषण हो पाएगा। यही उसकी सोच रहती है। उसकी यह सोच कभी नहीं रहती है कि मैं पैसा ले आए हैं, अभी पैसा हम बैंक को वापस नहीं करेंगे। तो होता क्या है कि या तो वो फसल आप प्राकृतिक आपदा की भेंट चढ़ जाती है, फसल तैयार नहीं हो पाती है उससे पहले ही, फसल तैयार हो रही है पक करके, उससे पहले ही प्राकृतिक है, कोई ओलावृष्टि हो जाती है, तेज तूफान आ जाता है, बेमौसम बारिश हो जाती है, बाढ़ आ जाती है, सूखा पड़ जाता है। ये बहुत सारी स्थितियां बनती हैं जिससे यहाँ पर किसान पूरी तरह से टूट जाता है। या फिर जो अन्ना जानवर है, फसल उनकी भेंट चढ़ जाती है, अन्ना जानवर फसलों को चट कर जाते हैं। या फिर कभी-कभी आधी अधूरी फसलें होती भी हैं तो उनके उचित रेट नहीं मिलते किसान को। किसान जो उम्मीद लगाकर बैठता है कि इस रेट में हम इस फसल को बेचेंगे, वैसा होता नहीं है। वहां पर उचित रेट किसान को मिलते नहीं है, जिससे वहां पर किसान पूरी तरह से टूट जाता है। किसान जो उम्मीद लगाए बैठा था वो पूरी की पूरी उसकी उम्मीदों पर पानी फिर जाता है, तो वो बैंक को पैसा वापस नहीं कर पाता है। यहाँ पर मूलधन वापस करने की तो बात खत्म हो जाती है, किसान बैंक का ब्याज तक वापस नहीं कर पाता है। तो किसान कभी ये नहीं सोचता कि हम पैसा वापस बैंक को नहीं देंगे, Kcc Loan ले लिया है तो वापस नहीं देंगे, ऐसी उसकी सोच कतई नहीं होती। लेकिन उसकी जो मजबूरियां होती हैं, उसका जो समय होता है, उसे मजबूर कर देता है और वो बैंक को पैसा वापस नहीं कर पाता है। उसके तो घर में रोटी के लाले पड़ जाते हैं। अब वो करे तो करे क्या, किससे कहे अपनी ये समस्या। भाई उसने बैंक से पैसा लिया, फसल में लगाया, फसल बर्बाद हो गई। उसे तो उम्मीद थी हम ब्याज समेत पूरा पैसा भी बैंक को दे देंगे और अपने परिवार का भरण पोषण भी अच्छे से करते रहेंगे। लेकिन जब फसल ही पूरी तरह से चौपट हो गई तो वहां पर अब किसान करे तो करे क्या, उसके घर में तो रोटी नहीं है खाने को और वो बैंक का कर्जा कैसे वापस करे। तो इसी वजह से किसान सोच रहा था कि यहाँ पर सरकारें ध्यान देंगी, क्योंकि किसान की जो आर्थिक स्थिति है किसी भी पार्टी से या किसी भी सरकार से छुपी हुई नहीं है। सभी को पता है कि पूरे देश में किसानों की आर्थिक स्थिति क्या है। किसान आत्महत्या कर रहे हैं कर्ज के बोझ के तले दब करके। लेकिन मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि ये कदम आपका गलत है, ऐसा मत करिए, समय बदलेगा। आप लोग कर्ज के लिए आत्महत्या कर रहे हैं, ये बहुत गलत है। तो ऐसा करना आप लोग बंद कर दीजिए। यह है कि समय आपका खराब है, ये बदलेगा और आपका ये कर्ज भी खत्म होगा। आप लोन का सेटलमेंट कर लीजिए या फिर आप लोग अन्य कोई रास्ता तलाश लीजिए, अन्य कोई रास्ता निकाल लीजिए, कहीं नौकरी कर लीजिए, जिससे आप इस कर्ज को कम कर पाएंगे। बैंक से आप समझौता करिए जाकर, तो वहां पर ऐसा तो नहीं है कि ब्याज समेत आपसे पूरा पैसा बैंक वापस लेगा। अगर आपका लोन एनपीए हो गया है तो आप लोन का सेटलमेंट कर लीजिए आधे रेट पर, यानी अगर आपका पांच लाख लोन है तो आपका समझौता ढाई लाख रुपए में ही हो जाएगा। इस पर मैं वीडियो भी कई सारे बना चुका हूं कि आप लोन का सेटलमेंट कैसे कर सकते हैं। तो ये आत्महत्या वाला कदम जो आपका है वो बहुत गलत है, ऐसा मत करिए। समय बदलेगा, सब कुछ सही हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों इन सभी चीजों को देखते हुए कि किसान बहुत अधिक परेशान है, इस वजह से एक पार्टी ने अपने घोषणा पत्र में किसान कर्जमाफी को जगह दी है, अपने घोषणा पत्र में किसान कर्जमाफी को शामिल किया है।
अब वो कौन सी पार्टी है? तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं, उत्तर प्रदेश में एक पार्टी है जिसका नाम है समाजवादी पार्टी।
न केवल अपने किसानों को एमएसपी का अधिकार दिलाएंगे, वहीं अपने किसानों का जो भी कर्ज है वो भी माफ कराने का काम आने वाले समय में इंडिया गठबंधन की सरकार में होगा।
हैं तो हम किसान कर्जमाफी करेंगे, किसानों का जो Kcc Loan है हम उसे माफ करेंगे। हालांकि वो एक बार पहले भी जब सत्ता में आए थे तब भी उन्होंने सिर्फ भूमि विकास बैंकों का कर्ज माफ किया था, लेकिन इस बार उन्होंने किसी बैंक का नाम नहीं लिया है, ना ही उन्होंने अमाउंट का नाम लिया है कि हम कितना कर्ज माफ करेंगे। जब एक बार वो उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री बने थे तो उन्होंने भूमि विकास बैंकों का केसीसी कर्ज माफ किया था। तो इस बार भी उन्होंने ऐलान किया है कि अगर हम सत्ता में आते हैं तो हम Kcc Loan माफ करेंगे। अब वो कितना लोन माफ करेंगे, किन बैंकों का माफ करेंगे, सत्ता में आएंगे भी या नहीं आएंगे, जबकि किसानों को बीजेपी यानी भारतीय जनता पार्टी से उम्मीदें बहुत ज्यादा थी। जो पूरे देश का किसान बीजेपी से उम्मीद लगाए बैठा था, तो बीजेपी ने अपने घोषणा पत्र में इस किसान कर्जमाफी को शामिल नहीं किया, क्योंकि बीजेपी ने इस बार अपने घोषणा पत्र में कोई भी एक ऐसा वादा नहीं किया जो लुभावना हो। यानी बीजेपी ने अपना कोई भी वोटर्स को लुभाने के लिए ऐसा कोई भी घोषणा पत्र में अपना पॉइंट शामिल नहीं किया है। यानी बीजेपी पूरी तरह से आश्वस्त है कि दोबारा से सत्ता में हम ही आने वाले हैं, देश का जो वोटर्स है हमें ही वोट करेगा, इसीलिए उन्होंने लुभावने वादे अपने घोषणा पत्र में नहीं किए हैं। तो बाकी तो देखने वाली बात होगी कि अभी 4 जून को रिजल्ट आने वाले हैं, कि 4 जून को जब रिजल्ट आएंगे तो बीजेपी आती है या कोई अन्य पार्टी आती है सत्ता में, वो तो खैर देखने वाली और बात की बात होगी। अभी कुछ भी कहना जल्दबाजी होगा। फिलहाल जो समाजवादी पार्टी है जिनका गठबंधन है एनडीए नाम से, उसमें कांग्रेस भी है, अन्य भी कई सारी पार्टियां हैं, मिलकर के उनका गठबंधन हुआ है। तो अगर उनका कहने का तात्पर्य यह था कि अगर हम गठबंधन की सरकार बनाते हैं और हम सत्ता में केंद्र सरकार में आते हैं तो हम किसान कर्जमाफी को शामिल करेंगे। और भी बहुत सारी चीजें हैं कि हम अग्निवीर योजना को यहाँ पर खत्म कर देंगे, जैसे पहले व्यवस्था थी सैनिकों के लिए, हम वैसी व्यवस्था लाएंगे। उसके अलावा उन्होंने कहा था कि जो पुरानी पेंशन योजना बंद कर दी गई थी हम उसे भी लागू करेंगे, यानी जो कर्मचारियों की पेंशन बंद होती है रिटायरमेंट के बाद, तो उन्होंने कहा है कि हम इसे भी लागू करेंगे। और भी बहुत सारे बड़े-बड़े वादे किए गए हैं इस सपा पार्टी के द्वारा। अब देखने वाली बात यह होगी कि कौन सी पार्टी सत्ता में आती है, कौन सी पार्टी सत्ता में नहीं आती है। 4 जून को रिजल्ट आएंगे तो वहां पर सारी की चीजें स्पष्ट हो जाएंगी। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।